तो चलिए फ्रेंड्स, आज यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Oppo वर्सेस Vivo, because यहाँ पर ये दोनों ब्रांड एक दूसरे को काफ़ी ज़्यादा टफ कंपटीशन देते आए हैं और दोनों जो फ़ोन हमने मैंने आपके सामने रखे हैं, एक तरफ वीवो के वाई सीरीज़ का फ़ोन सेलेक्ट किया है because Y series ने भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा बेटर वर्क किया है। ऑफलाइन मार्केट में तो इन्होंने काफ़ी पकड़ बना रखी थी, बट ऑनलाइन मार्केट में भी इन लोगों ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस लाने के लिए वीवो का y100 लॉन्च किया है। वहीं दूसरी तरफ रेनो सीरीज़ यहाँ पर काफ़ी पॉपुलर सीरीज रहती है और रेनो 8 का सक्सेसर oppo reno 8T मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया है। तो प्राइस पॉइंट अगर देखें तो तीस हज़ार की कीमत में आता है oppo reno 8T और पच्चीस हज़ार की कीमत में आता है vivo Y100। पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंट है, बट देखना होगा कि क्या क्या चीज़ें आपको अंदर चेंजेस मिली हैं और कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट है, लाइक वीवो की तरफ जाना है या फिर ओप्पो की तरफ, ये सब इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो बिल्कुल वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ। डिजाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप एक चीज़ देखें तो काफ़ी प्रीमियम आपको यहाँ पर डिजाइन दोनों ही फोन का देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अट्रैक्टिव सा फोन का लुक आपको रियर साइड पर देखने को मिलता है। Oppo Reno 8T तो कर्व शेप में आता है, यहाँ पर सर्कुलर शेप में आपको कैमरा सेटअप किया है और यहाँ पर कैमरा बम्प है, एज अ नॉर्मल सा उठा हुआ है। बाकी पीछे मैट फिनिश देखने को मिल जाती है। फ़ोन का वेट ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा लाइट है, यहाँ पर 171 ग्राम का ये फ़ोन आता है, 7.7 mm की थिकनेस यहाँ पर दी गई है। तो फ़ोन ऑब्वियसली काफ़ी प्रीमियम लुक देता है आपको रियर साइड से। बाकी vivo Y100 आप देखें तो इस फ़ोन ने काफ़ी कमाल का वर्क किया है, because पच्चीस हज़ार के अंदर आपको यहाँ पर यहाँ पर पीछे की तरफ एजी ग्लास मिलता है जो कि आपका कलर चेंज करता है, लाइक यूवी रेज से सनलाइट से आपका फ़ोन का कलर बैक चेंज हो जाएगा। यहाँ ऊपर की तरफ ग्लोसी फिनिश भी देखने को मिलती है, मैट फिनिश के साथ ये फ़ोन आता है। बाकी फ़ोन ऐसा बॉक्सी डिजाइन के साथ आता है। ये फ़ोन भी काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, 171 ग्राम का फ़ोन है और 7.73 mm की थिकनेस इस फ़ोन में आपको देखने को मिल जाएगी। तो जैसे कि फ्रेंड यहाँ पर अगर दोनों ही फ़ोन के फ्रंट डिस्प्ले की अगर मैं बात करूँ तो आप यहाँ पर एक चीज़ ये देखेंगे कि आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ ओप्पो के फ़ोन में नजर आ जाएगी। अंडर थर्टी थाउजेंड ये ऐसा फ़ोन बन जाता है जिसमें आपको थ्री डी कर्व डिस्प्ले मिलती है। वीवो के फ़ोन के अंदर पैंतीस हज़ार से ऊपर की कीमत में आपको थ्री डी कर्व डिस्प्ले मिल रहा है, बट यहाँ पर ओप्पो ने काफ़ी बेस्ट वर्क किया है। यहाँ पर आपको थ्री डी कर्व डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। बेजल्स और चेन की साइज काफ़ी ज़्यादा छोटी सी है, सेंटर में आपको पंचोल भी दिया है। साथ ही में अगर मैं बात करूँ इस फोन के डिस्प्ले साइज की तो आपको 6.7 इंचेस का full H D plus AMOLED panel यहाँ पर देखने को मिल रहा है। Vivo Y100 यहाँ पर ओल्ड, यहाँ पर एज अ डिस्प्ले काफ़ी पुराने टाइम से हमें नोच यहाँ पर देखने को मिला है। बाकी वीवो ने इसको यहाँ पर vivo Y100 में डालकर दिया है। बेजल्स और चेन की साइज थोड़ी सी ज़्यादा नजर आ जाएगी आपको। साइज एज अ नॉर्मल सा फ़ोन का दिखता है because इस फोन के साइज आपको 6.38 इंचेस का डिस्प्ले मिलता है जो कि full H D plus AMOLED panel पर बेस्ड है। रिफ्रेश रेट के मुकाबले में भी Oppo Reno 8T काफ़ी ज़्यादा आगे है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको इस फोन में देखने को मिल जाएगा, बाकी 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको वीवो के फ़ोन में दिया है। आउटडोर अगर फ़ोन को लेकर अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हैं तो ऑब्वियसली ज़्यादा बेटर लाइट कंडीशन वीवो की हो जाएगी, because thirteen hundred nits का पिक ब्राइटनेस vivo Y100 में, बट oppo reno 8T में 950 का पिक ब्राइटनेस आपको देखने को मिलता है। तो नो डाउट ज़्यादा बेटर लाइट कंडीशन तो इस फोन की रहेगी, लेकिन आपको इसमें भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं देखने को मिलेगी।
बाकी अगर आप देखें तो S D R ten plus का सर्टिफिकेशन आपको दे दिया है Oppo Reno 8T के अंदर। तो जैसा कि दोनों ही फोन के अंदर आपको S D R ten plus का सर्टिफिकेशन दे दिया है तो ऑब्वियसली आपके वीडियो के कलर काफी कलरफुल हो जाएंगे। यहाँ पर एक चीज़ ये भी निकल कर आती है कि प्रोटेक्शन किस फोन का ज़्यादा बेटर है, तो Oppo Reno 8T भी आता है यहाँ पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास जी फाइव के प्रोटेक्शन के साथ। बाकी आपको स्कॉट एक्सटेंशन आपका सपोर्ट मिलता है वीवो के Y100 में। इन सब के बाद अगर एक चीज़ यहाँ पर थोड़ी सी प्लस पॉइंट आती है ओप्पो के फ़ोन में, तो वीडियो के साथ साथ अगर साउंड की क्वालिटी ज़्यादा बेटर हो तो मज़ा ही आ जाएगा। तो Oppo Reno 8T यहाँ पर यही काम करता है, ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। बाकी सिंगल स्पीकर के सपोर्ट के साथ आता है vivo Y100, लेकिन बड़े बड़े फ़ोन भी हमने इसके देखे हैं वो भी सिंगल स्पीकर पर बेस्ड हैं, लेकिन ओप्पो ने काफ़ी अच्छा वर्क किया है, आपको dual stereo speaker stereo speaker का सपोर्ट Oppo Reno 8T में देखने को मिल रहा है। कैमरा परफॉर्मेंस के मामले में अगर आप यहाँ पर एक चीज़ देखें तो तीन तीन लेंसेज दोनों फोन में है यहाँ पर। बाकी प्राइमरी लेंस का जो सेंसर है काफ़ी बड़ा आपका यूज़ किया है इस बार, तो आपको यहाँ पर 108 मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है Oppo Reno 8T में। उसी के साथ एक सेकंड जो लेंस है 2 मेगापिक्सल का वो पोर्ट्रेट लेंस है, 2 मेगापिक्सल का एक माइक्रोस्कोप लेंस है। काफ़ी इंटरेस्टिंग से लेंसेज हमें Oppo Reno 8T में देखने को मिल रहे हैं। बाकी Vivo Y100 यहाँ पर आता है प्राइमरी लेंस के आपका 64 मेगापिक्सल का, इसमें भी 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस मिलता है। बाकी OIS technology पर बेस्ड हमारा आता है Vivo Y100। ये काफ़ी कमाल की चीज़ वीवो के वाई सीरीज में हमें यहाँ पर देखने को मिली। बाकी इसके अंदर स्टैंडर्ड मोड काफ़ी अच्छा मिल जाएगा, आपकी वीडियो काफ़ी स्टडी रहने वाली है क्योंकि OIS यहाँ पर यूज़ किया है इस बार। फ्रंट से जो वीडियो आप यहाँ पर शूट कर पाएंगे वो Y100 में यहाँ पर आता है फोर के थर्टी एफ का सपोर्ट, 1080 के साथ साथ 60 एफ पी एस का सपोर्ट मिलता है। यहाँ पर दो मोड्स भी हैं आपकी, standard mode, ultra standard mode, जो कि वीडियो काफ़ी स्मूथ रिकॉर्ड करते हैं। जैसे आप अल्ट्रा स्टैंडर्ड पर स्विच करते हैं तो ये आप 1080 60 एफ पी एस पर चले जाएंगे। बाकी एच डी आर का सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ स्पेशल फीचर्स तो नहीं है जो आपके लाइक व्लॉग मूवी या फिर किसी भी तरह के जो वीवो के फ़ोन में हमें देखने को अधिकतर मिल रहे हैं। बाकी फिल्टर वगैरह हैं जो आप वीडियो के अंदर यूज कर सकते हैं, पोर्ट्रेट वीडियोज़ वगैरह भी आप इसमें बना पाएंगे। लेकिन ओप्पो यहाँ पर थोड़ा सा पीछे रह जाता है, इसमें नॉर्मल 1080 30 एफ पी एस का ही सपोर्ट हमें देखने को मिला। किसी भी तरह का स्पेशल फीचर नहीं है, ना ही सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट है। थोड़ा सा डिसअपॉइंट इस प्राइस पॉइंट पर यह हमें करता है। लेकिन अगर फ्रंट सेल्फी कैमरा की अगर बात करें, बड़ा सेंसर यूज़ किया है, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा ओप्पो के फ़ोन में नजर आएगा। बाकी Y100 में यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा में देखने को मिलता है। वीडियो क्वालिटी सिमिलर सी है, 1080 30 एफ पी एस तक आप शूट कर सकते हैं इन दोनों ही फ़ोन के अंदर। तो एज अ नॉर्मल आप फोटो वगैरह क्वालिटी यहाँ पर एज अ कंपेरेटिवली ओप्पो के फ़ोन में ज़्यादा बेटर आती है, लेकिन वीडियो एज अ नॉर्मल दोनों फ़ोन में सिमिलर आपको देखने को मिलेगी। परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो ऑब्वियसली दोनों फ़ोन बिल्कुल लेटेस्ट यूआई के साथ आते हैं, दो, तो दोनों ही फ़ोन लेटेस्ट अपडेट एंड्रॉइड के साथ आते हैं। एंड्रॉइड 13 का अपडेट आपको दोनों फ़ोन में देखने को मिल जाएगा। एक तरफ फनटच ओ एस 13 है, एक तरफ कलर ओ एस यहाँ पर 13 अपडेट आता है। बाकी दोनों फ़ोन के अंदर एक चीज़ यहाँ पर देखिए, प्रोसेसर की क्वालिटी वो काफ़ी डिफरेंट है। एक तरफ मीडियाटेक डायमेंसिटी यूज़ किया है 900 का चिपसेट यहाँ पर Vivo Y100 में, बाकी मीडियाटेक यहाँ पर एक तरफ क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 यूज़ किया है ओप्पो के फ़ोन में। दोनों ही फ़ोन 5G पर बेस्ड हैं।
बाकी वर्चुअल रैम का सपोर्ट आप यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, आठ आठ जी बी तक आप बढ़ा पाएंगे। लेकिन यहाँ पर आप रैम टाइप की मैं बात करूँ, L P D R four X का सपोर्ट मिलता है, U F S storage type आपको थ्री पॉइंट वन का सपोर्ट दोनों फ़ोन में देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर जो हमने जो फ़ोन को सिलेक्ट किया है वो यहाँ पर आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले, यहाँ पर आप अपने हिसाब से दूसरे रैम वाले फ़ोन को या दूसरे स्टोरेज टाइप को भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और जहाँ बात आती है कलर ओएस या फिर फनटच ओएस की, तो आपको भर भर के ब्लोटवेयर एप्लीकेशन मिलते हैं, लेकिन फ़ोन बिल्कुल खाली नहीं आता है। ढेर सारे एप्लीकेशन आपको कंपनी डाल कर दे देती है, कुछ यूज़फुल होते हैं कुछ अनयूज़फुल हैं, वो आप अपने हिसाब से अनइंस्टॉल करके अब अपने फ़ोन की स्क्रीन को सेट कर सकते हैं। और आजकल फ़ोन में हमें कमाल का बैटरी परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, फ़ोन भी जल्दी से चार्ज होता है और बैटरी ड्यूरेशन काफ़ी लंबे समय तक बनी हुई रहती है। तो जो यहाँ पर Oppo Reno 8T ने भी कुछ इसी तरीके, इसी तरीके का काम किया है, लाइक रेनो यहाँ पर निराश नहीं करती है बैटरी परफॉर्मेंस और चार्जर कैपेसिटी के मामले में। तो आपको बैटरी तो मिलती है forty eight hundred M H की बैटरी मिल जाएगी, बाकी सिक्सटी सेवन वॉट का चार्जर आपको देखने को मिलता है बॉक्स के अंदर। काफ़ी फास्ट चार्जिंग सपोर्ट यहाँ पर दिया है, आप हमने इसका चार्जिंग टेस्ट भी किया है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। बाकी Vivo Y100 की मैं बात करूँ तो इसके अंदर फ़ोन के अंदर आपको पैंतालीस एम एच की बैटरी मिलती है और फोर्टी फोर वाट का चार्जर है। इसका भी हमने चार्जिंग टेस्ट किया है, चैनल पर आप वो जाकर चेकआउट कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कितनी देर में कितने फ़ोन चार्ज हो जाएगा। बाकी यहाँ पर प्राइस पॉइंट हमने पहले स्टार्टिंग में क्लियर किया था, एक फ़ोन तीस हज़ार में आता है, एक पच्चीस हज़ार में, पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंट है दोनों के अंदर, काफ़ी मेजर डिफरेंट आपको देखने को मिलता है। कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल हाईलाइटेड है, वो चीज़ यहाँ पर खास एक अलग ही फ़ोन को बनाती है। सबसे हाईलाइटेड फीचर फ़ोन के अंदर यहाँ पर इसका थ्री डी करो डिस्प्ले। अगर आपको यहाँ पर थोड़ा सा रोला दबदबा जमाना है तो थ्री डी करो डिस्प्ले यहाँ पर काफ़ी ट्रेंडिंग में है अभी सभी फ़ोन के अंदर, तो वो Oppo Reno 8T में मिलती है। बाकी वीडियोग्राफी वगैरह का लेवल अगर देखें आप तो फोर के का सपोर्ट आपको यहाँ पर y100 में मिलता है। परफॉर्मेंस ठीक ठाक दोनों में यहाँ पर वर्क करेंगे। बैटरी के मामले में थोड़ा सा ज़्यादा बेटर Oppo Reno 8T निकल कर आता है, लेकिन आपका बजट बिल्कुल फिक्स है। पच्चीस हज़ार में वैल्यू फॉर मनी फ़ोन अगर चाहिए आपको तो Vivo Y100 no doubt आप यहाँ पर खरीद सकते हैं। बाकी थोड़ा सा और एक्सटेंड करना है फ़ोन के अंदर, थोड़ा सा अच्छा और खूबसूरत फ़ोन, डिस्प्ले क्वालिटी वगैरह बेस्ट चाहिए तो आप Oppo Reno 8T को भी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई आपको तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ।